नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने पीला कुकरौंधा का पौधा लेकर आया हूं। दोस्तों, ऐसे तो कुकरौंधा के करीबन दो तीन चार प्रजाति होते हैं। कुछ प्रजातियां छोटे छोटे कद के होते हैं और कुछ प्रजातियां जो है बड़े बड़े कद के होते हैं। जो पीला कुकरौंधा का पौधा आज मैं आप लोगों के सामने लेकर आया हूं, यह पौधा जमीन से कम से कम दो फुट तीन फुट तक बड़ा होता है। दोस्तों, इस कुकरौंधा के पौधा में शाखाएं भी होते हैं और इसके पत्ते जो हैं मूली के पत्तों से थोड़े थोड़े मिलते जुलते हैं, पत्तों में रोम होते हैं और इस कुकरौंधा के डंठल में भी रोम होते हैं। देख लीजिए, पहचान लीजिए। और हाँ दोस्तों, अगर इस कुकरौंधा के पत्ते को तोड़कर हम सूंघेंगे नाक लगाकर तो अजवाइन जैसा गंध मिलेगा। अब इसके गंध को कोई कोई पसंद करते हैं और कोई कोई नहीं पसंद करते हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपको इसी पीले कुकरौंधा के फायदों के बारे में बताऊंगा कि यह पीला कुकरौंधा हमारे शरीर के किन किन रोगों को ठीक करता है। तो दोस्तों, अगर मान लीजिए किसी का कहीं भी कट गया, फट गया, मार लग गया, जख्म हो गया, खून निकल रहा है, तो आप इसके पत्तों को तोड़कर हथेली में रगड़िए। रगड़ने के बाद इसका रस निकालिए और उस रस को आप जख्म के ऊपर लगा दीजिए, जख्म से खून का बहना बंद हो जाएगा। और अगर दो चार दस बार और इस पे लगा देते हैं, इसके पत्तों का रस निकाल निकाल के, तो वह जख्म बिल्कुल सूख जाता है। मतलब यह घाव को भरने का काम करता है कुकरौंधा का पत्ते का रस। दोस्तों, इसके फायदे इतने ही नहीं, और भी फायदे हैं। अगर किसी बच्चे का पलरी चल रहा हो, बहुत से बच्चे होते हैं जिनको निमोनिया हो जाता है और सीना के बीच में उछलने लगता है, तो उन बच्चों के लिए आप इस कुकरौंधा के पत्तों को तोड़कर पीसिए, चटनी बनाइए, साथ में सेंधा नमक मिलाइए, सरसों के तेल में डालकर पकाइए। यानी सरसों के तेल में पकाकर इसका पेस्ट बनाना है, सेंधा नमक डालकर। और जिस बच्चे को निमोनिया हुआ हो उस बच्चे के सीने पे लेप कीजिए, तो बच्चे का निमोनिया रोग बिल्कुल ठीक हो जाएगा। लेकिन हाँ दोस्तों, थोड़ा नॉर्मल गरम गरम ही लगाना है सीने पे। दोस्तों, अगर किसी प्रकार कोई भी कीड़े मकोड़े काट ले, जैसे बर्रे ततैया कोई भी काट ले, तो आप इस कुकरौंधा के पत्तों को पीस कर या फिर इसको रगड़ कर रस निकाल कर लगाते हैं डंक मारे हुए स्थान पे, जहाँ पर बर्रे ततैया या किसी भी तरह के कीटाणु ने काटा हो, तो इसके रस लगने से वहाँ पर विष का नाश होता है और सूजन भी दूर होता है इसके लगाने से, इसके रस को लगाने से।
दोस्तों, अगर किसी का बाल समय से पहले झड़ रहा है तो उसके बालों में इस कुकरौंधा के पत्तों का रस लगाने से बाल का जड़ मजबूत होता है और बाल का झड़ना रुकता है और समय से पहले जो बाल पक रहा है वह बाल पकना भी रुक जाता है इसके रस को लगाने से। और हाँ दोस्तों, अगर किसी के बाल के अंदर जू हो तो वह भी इसके पत्तों का रस निकालकर बाल के जड़ में मसाज करे तो बालों से जू नष्ट हो जाएंगे। इसी प्रकार से आप डेंड्रफ है, अगर आपके बालों के अंदर डेंड्रफ है तो भी आप इस कुकरौंधा के पत्तों को पीसकर रस निकाल लीजिए, साथ में थोड़ा नींबू का रस मिला लीजिए बराबर बराबर मात्रा में, और फिर आप पूरे सर पर मसाज कीजिए तो डेंड्रफ भी खत्म हो जाएगा आपके बालों के अंदर से। इतना फायदेमंद होता है दोस्तों यह कुकरौंधा का पत्ता। दोस्तों, इसके पत्तों को पकाकर काढ़ा बनाकर सड़े गले घाव को धोने से वह घाव सूखने लगता है, लेकिन जब भी इसका काढ़ा बनाना तो साथ में फिटकरी मिला लेना। दोस्तों, इस कुकरौंधा के पत्तों का रस निकालकर बवासीर रोगी अगर दो चम्मच सेवन करे, एक चुटकी फिटकरी भुना हुआ फिटकरी डालकर, तो खूनी बवासीर भी ठीक होता है इसके रस को पीने से। लेकिन मात्र डोज है दो चम्मच, उससे अधिक नहीं पीना। और एक चुटकी फिटकरी, वो भी भुनी हुई फिटकरी, कच्ची फिटकरी नहीं, क्योंकि कच्ची फिटकरी जो है मांस को सुकोड़ने का काम करता है, इसलिए कच्चा फिटकरी कभी भी नहीं खाना चाहिए। लेकिन बहुत से ऐसे रोग हैं जहां पर उपयोग किया जाता है, वह काम वैद्य के देख रेख में होता है। दोस्तों, अगर किसी को सिफिलिस बीमारी है, सुजाक बीमारी है, उसके पर्सनल पार्ट में फोड़े फुंसी हैं, तो वह लोग भी इस कुकरौंधा के पत्तों को पीसकर पेस्ट बनाकर हल्दी और मोम मिलाकर गरमाकर मलहम बनाकर अगर पर्सनल पार्ट के ऊपर लगाता है तो उसके पर्सनल पार्ट में होने वाले फोड़े फुंसी ठीक हो जाते हैं। और इसी कुकरौंधा के पत्तों में सेंधा नमक और फिटकी डालकर काढ़ा बनाकर पर्सनल पार्ट को धोने से पर्सनल पार्ट का जो भी फोड़े फुंसी दाने होंगे वह भी सूखने लगेंगे। दोस्तों, इसके फायदे इतने ही नहीं और भी हैं। अगर मान लो किसी का आंखों में लालिमा हो, आंखों में जलन हो, तो कुकरौंधा के पत्तों को पीसकर मात्र दो या तीन बूंद रस आंख में डालने से आंखों का रोग ठीक होता है। दोस्तों, अगर किसी का मुंह सूखा पड़ता हो, सूख जाता हो, बार बार प्यास लगता हो या मुंह के अंदर छाले हो, दाने निनेवा फोड़े फुंसी हो, तो आप इस कुकरौंधा के जड़ को मुंह में डालकर चबाइए और थूकिए तो मुंह के समस्त रोग ठीक होंगे। लेकिन हाँ दोस्तों, मुंह में डालकर चूसने से पहले कुकरौंधा के जड़ को अच्छे से धोकर साफ कर लीजिएगा, ताकि किसी तरीके का कचरा मिट्टी आपके मुंह में न जा पाए।
दोस्तों, कुकरौंधा के और भी फायदे हैं। अगर किसी को खांसी हो तो इस कुकरौंधा के पत्तों का रस निकाल लीजिए करीबन पाँच एम एल और उसमें पाँच एम एल शहद मिलाकर चटाने से खांसी भी ठीक होता है और पेट के कीड़े भी नष्ट होते हैं इस कुकरौंधा के उपयोग से। दोस्तों, बड़ा ही चमत्कारी जड़ी बूटी का पौधा है जो आज मैं आप लोगों के सामने लेकर आया हूँ। देख लीजिए, पहचान लीजिए, जरूरत में आपको काम आएगा। दोस्तों, यह कुकरौंधा का पौधा, इसके पत्ते, इसके जड़ स्त्रियों के स्तन के सूजन को भी ठीक करने का काम करता है। अगर किसी स्त्री के स्तन में सूजन हो तो कुकरौंधा का पत्ता ले लीजिए, करीबन 50 ग्राम तक, उसे पीसकर चटनी बना लीजिए और उस चटनी में 50 ग्राम जौ का आटा डालकर मिलाइए। मिलाने के बाद थोड़ा से आग में गरमा लीजिए। गरमाने के बाद आप स्तन के ऊपर लेप कीजिए तो स्तन का सूजन ठीक हो जाएगा इस कुकरौंधा के पत्तों के लेप से। दोस्तों, इसके पत्तों को पीसकर इसका रस निकालकर दो दो बूंद कान के भीतर डालने से ठंड लग के जो बुखार आता होगा तो वह बुखार भी आना बंद हो जाता है। यह बुखार को भी ठीक करता है, सूजन को दूर करता है, जख्म को भरता है। यह पौधा एक तरह से एंटीबायोटिक, एंटीसेप्टिक है और इस पौधे के अंदर आयोडीन का मात्रा भी होता है, जिसके वजह से यह टिटनेस को फैलने से रोकता है, जख्म को सुखाने का काम करता है। दोस्तों, यह कुकरौंधा के पत्तों का रस पाँच एम एल और पैंसठ मिलीग्राम कपूर का चूर्ण मिलाकर पिलाने से अगर कोई बिस्तर में पेशाब करता है तो उसका बिस्तर में पेशाब करना भी छूट जाता है इसके उपयोग से। दोस्तों, यह बहुत ही परम औषधि है। इसके फायदे सुन सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। दोस्तों, पेट से जुड़े सभी समस्याओं में यह कुकरौंधा के पत्तों का रस और इसके जड़ के रस, यानी इसका पूरा का पूरा पौधा ही काफ़ी फायदेमंद साबित होता है। यह पेट के अंदर कृमि रोग यानी पेट के कीड़े को भी नष्ट करने का काम करता है। तो इस तरह से दोस्तों, यह आयुर्वेदिक औषधि बड़ा ही चमत्कारी औषधि है। तो चलो दोस्तों, इस महत्वपूर्ण जानकारी को अब हम यहीं समाप्त करते हैं। अगर हमारी जानकारी लाभदायक हो, फायदेमंद हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic.